बच्चों का कंफ्यूजन है ये कि जब हम किसी क्लॉज को यूज करते हैं, सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज को एज ए नाउन और इन अपोजिशन और as a as an adjective clause, तो पता कैसे चल पाता है कि सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज जो है वो नाउन इन अपोजिशन है या फिर वो रिलेटिव क्लॉज है। कंफ्यूजन होता है, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। अभी मैं आपको ना इसको कुछ एग्जांपल्स की मदद से समझा देता हूँ और मुझे लगता है अगर आप ध्यान से सुनेंगे समझेंगे, ठीक है, तो दिक्कत नहीं होगी, चीज़ें समझ में आ जाएंगी। देखिए, the building that he lived in has collapsed. This the fact that he is the oldest man alive is undeniable. ठीक है, दो और एग्जाम्पल लिख देंगे। चलो इन दो से समझते हैं पहले, फिर जरूरत पड़ी दिमाग में आया कोई नया एग्जाम्पल भी लिख देंगे। अब अगर हम इन सेंटेंसेस में देखें तो that he lived in, ये हमारी सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज है, बाकी मेन क्लॉज है वो तो तुम्हें पता ही होगा, ठीक है। That he is the oldest man alive, ठीक है, ये भी हमारी सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज है, बाकी बचा हुआ नॉन नाउन क्लॉज है।
अब हमें ये समझना है कि जो हमने the fact that he is the oldest man alive लिखा है, हम इसको रिलेटिव क्लॉज माने या नाउन क्लॉज माने, क्योंकि ये फैक्ट का डिस्क्रिप्शन है। उसी तरीके से दैट ही लिव्ड इन को हम क्या माने, बिल्डिंग का डिस्क्रिप्शन माने, रिलेटिव क्लॉज, या हम उसको नाउन इन अपोजिशन माने। ठीक है, ये हमें समझना है। तो देखो, आपको बस एक छोटी सी बात ध्यान रखनी है कि जो रिलेटिव क्लॉजेस होती हैं, जो हमारी रिलेटिव क्लॉजेस होती हैं, उनका जो कनेक्टिंग वर्ड होता है, कनेक्टिंग वर्ड जो होता है इज अ रिलेटिव प्रोनाउन, वो रिलेटिव प्रोनाउन होता है। ठीक है, और वो अपनी रिलेटिव क्लॉज में प्रोनाउन का फंक्शन भी करता है, वो उसमें सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होता है। बस ये एक छोटी सी बात ध्यान रखनी है। अगर हम इस फैक्ट को ध्यान में रख के देखें तो ये जो दैट है और ये जो दैट है, यही हमारा कनेक्टिंग वर्ड है। सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज बनाने के लिए हमने दैट को एज ए कनेक्टिंग वर्ड लिखा है। अब ध्यान से देखो, दैट ही लिव्ड इन जो हमने लिखा है, इसमें लिव्ड वर्ब है, ही सब्जेक्ट है, इन प्रेपोजिशन है, और ये जो दैट हमने लिखा है वो उस इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट प्लस कंजंक्शन दोनों है। मतलब कंजंक्शन तो है ही है, कंजंक्शन तो ये भी है, बट ये वाला जो दैट है ये कंजंक्शन होने के साथ साथ में उस इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट भी है। तो अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ऑब्वियस बात है रिलेटिव प्रोनाउन होगा, क्योंकि अगर रिलेटिव प्रोनाउन नहीं होगा तो ऑब्जेक्ट तो बन नहीं पाएगा। ठीक, तो ये जो that he lived in has that he lived in हमने लिखा है, ये क्लॉज, ये सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज एक रिलेटिव क्लॉज है। क्यों रिलेटिव क्लॉज है? क्योंकि इसका जो कनेक्टिंग वर्ड है ये प्रोनाउन का भी काम कर रहा है, ये इस क्लॉज में लिखी गई प्रेपोजिशन इनका ऑब्जेक्ट है, तो इसलिए हम इसको रिलेटिव प्रोनाउन मानेंगे। अब अगर हम इसे रिलेटिव प्रोनाउन मानेंगे तो रिलेटिव क्लॉज हो गए। अब यहाँ आते हैं, इसमें अगर हम देखें तो ये जो ही है ये सब्जेक्ट है, is the oldest man alive ये इसका प्रेडिकेट है। ठीक है, और ये जो दैट हमने लिखा है ये केवल कंजंक्शन है, ये ना तो इस सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज में सब्जेक्ट है, ना ऑब्जेक्ट है, ना कॉम्प्लीमेंट है, कुछ नहीं है। तो अगर ये दैट यहाँ पर इस सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज में ना सब्जेक्ट है ना ऑब्जेक्ट है, मतलब प्रोनाउन का काम नहीं कर रहा, तो ये रिलेटिव क्लॉज नहीं है। तो अगर ये रिलेटिव क्लॉज नहीं है तो ये क्या है? तो ये नाउन क्लॉज है जो अपोजिशन में यूज की गई है। तो अगर आपको ये फैक्ट या ये पॉइंट कभी कंफ्यूज करता है, ठीक है, कि जो दैट है, सॉरी, कि जो सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज है उसको हम रिलेटिव क्लॉज माने या clause noun clause in opposition माने, तो उसका सबसे आसान तरीका यही होता है कि जो कनेक्टिंग वर्ड है, कंजंक्शन आपने यूज किया है, अगर वो कंजंक्शन उस सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज में सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट, मतलब अगर वो प्रोनाउन का रोल प्ले कर रहा है, तो आपकी सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज जो है वो एक रिलेटिव क्लॉज है। ठीक है, लेकिन अगर आपका कनेक्टिंग वर्ड जो है वो उस सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज में कोई काम नहीं कर रहा है इस तरीके का, ठीक है, तो फिर वो आपका नाउन क्लॉज इन अपोजिशन है। चलो अब एक आधा एग्जांपल और देख लेते हैं। मतलब बेसिक फैक्ट यही है, अगर इन एग्जांपल की मदद से समझ में आ गया तो एक दो एग्जांपल और देखते हैं, वो भी समझ में आ जाएंगे।